प्यारे बच्चों, आज हम मुकम्मल सैकड़े वाले अदद सफ़ा नंबर सात और आठ समझेंगे। सबसे बड़ा एक हिंसी अदद नौ है। नौ में एक मिलाए यानी जमा करे तो दस सबसे छोटा दो हिंसी अदद बनता है। यहाँ पर हमारे पास दस मोती है। दस चीज़ों का ग्रुप यानी एक दहाई। दस चीज़ों का ग्रुप यानी एक दहाई। सबसे बड़ा दो हिंसी अदद निन्यानवे है। सबसे बड़ा दो हिंसी अदद निन्यानवे है। निन्यानवे में एक मिलाए यानी एक जमा करें तो हमारे पास सौ। ये सबसे छोटा तीन हिंसी अदद है। तीन हिंसी अदद सौ में बाएं तरफ का नया मुकाम सैकड़े का मुकाम है। सैकड़े के लिए सीन लिखते हैं। सौ यानी इकाई, ढाई, सैकड़ा। एक बटवे में सौ मोती है यानी सैकड़ा। दूसरे बटवे में भी सौ है, दो सौ। इसी तरह देखिए यहाँ पर तीन बटवे नजर आ रहे हैं यानी ये तीन सौ। इसी तरह देखिए बाद में तस्वीर में हमें चार बटवे नजर आ रहे हैं। चार बटवे यानी चार सौ, पांच बटवे यानी पाँच सौ, नौ बटवे यानी नौ सौ, दस दहाई यानी एक सैकड़ा यानी एक सौ, बीस दहाई यानी दो सैकड़ा यानी दो सौ, चालीस दहाई यानी चार सैकड़ा यानी चार सौ, पचास दहाई यानी पाँच सैकड़ा यानी पाँच सौ। चलिए बच्चों, अब सफ़ा नंबर आठ पर देखिए। तीन हिंसी अदद का तारुफ खाली चौकोन में अददों को लफ्ज़ों में लिखो। तो देखिए पहले हमें यहाँ पर एक डब्बा दिखाई दे रहा है, उसके ऊपर सीन लिखा हुआ है। डब्बे के अंदर सीन यानी सैकड़ा। डब्बे के अंदर हमारे पास कितनी पेंसिलें हैं? सौ। उसके बाजू में एक क्या नजर आ रहा है? खरिया यानी पेंसिल। तो हम क्या लिखेंगे? सैकड़े का एक लिखेंगे सैकड़े में। दहाई का यहाँ पर हमारे पास कुछ नहीं है इसलिए सिफर लिखेंगे। इकाई की एक पेंसिल है इसलिए एक लिखेंगे। यानी हिस्सों में हम इसे किस तरह लिखेंगे? एक सौ एक और लफ्ज़ों में लिखेंगे एक सौ एक। इसी तरह देखिए इधर सैकड़े, दूसरे डब्बे में सैकड़े का सीन लिखा हुआ है और बाजू में दो पेंसिलें नजर आ रही है। तो यहाँ पे सौ।
इसलिए इसे सैकड़े में एक लिखेंगे, दहाई में सिफर लिखेंगे और यहाँ पर इकाई में दो लिखेंगे, एक सौ दो। इसी तरह देखिए तीसरा, सैकड़े में सौ पेंसिलें नज़र आ रही है, इसलिए एक लिखेंगे, इकाई में तीन पेंसिल नज़र, सैकड़े का एक, इकाई के तीन, इस तरह यहाँ पर एक सौ तीन लिखेंगे। यहाँ पर सैकड़े का एक डब्बा नज़र आ रहा है, इसलिए हम सैकड़े के मुकाम पर एक लिखेंगे। यहाँ पर दहाई की कोई अलामत नहीं है, इसलिए हम दहाई के मुकाम पर सिफर लिखेंगे। यहाँ पर चार पेंसिल नज़र आ रही है, इसलिए हम इकाई के मुकाम पर चार लिखेंगे। यानी हमारे पास क्या हुआ, ये एक सौ चार। बच्चों, बाकी का पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ये आपको होमवर्क है, ये आपको करना है समझकर।